नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार गुप्ता। आप देख रहे हैं मेरे चैनल को जिसका नाम है रेगुलर क्लासेस फॉर अकाउंट। और सामने आपको दिख रही है Cost Accounting की बुक। ये Swati Prakashan की है, हिंदी एडिशन है और चैप्टर चल रहा है 14 reconciliation of cost and financial accounts. और क्वेश्चन नंबर इसको चलेगा 14 ही चलेगा, 14 चैप्टर का आज। तो आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को और इसके बारे में पढ़ के सुनाते हैं और फिर आपको समझाते हैं। समझाते क्या क्वेश्चन करते करते समझाएंगे वो तो जैसे पहले समझा रहे, इसके लिए फॉर्मेट आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब इसकी रीडिंग कर देते हैं और जिसके पास नई अलग बुक है, कोई और राइटर की है और फिर भी वीडियो देख रहा है तो उसके लिए स्क्रीनशॉट ले सकता है, क्योंकि क्वेश्चन भले ही अलग हो लेकिन मेथड सबके सेम होते हैं। तो आप यहाँ से टॉपिक क्लियर करके अपने बुक के क्वेश्चन कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप सोचें कि मैं आपकी बुक के क्वेश्चन कराऊंगा तो वो बुक मेरे पास नहीं अवेलेबल होगी, फिर आप इस वीडियो को भी नहीं देख पाएंगे और आपकी काम की वीडियो चैनल पर मिले ना मिले ऐसा भी हो सकता है। तो इसलिए टाइम वेस्ट ना करके आप यहाँ सीखिए और अपने बुक के क्वेश्चन कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पढ़ाते हैं 14 क्वेश्चन। शोभा कम, शोभा कंपनी जो है हमारी maintain separate cost book which disclose a profit of 60,228 for the year ended 31 मार्च 2019 के लिए प्रॉफिट डिस्क्लोज किया गया। Net profit disclose by financial account जो कि है 39, बहुत बड़ा गैप है इनमें। और upon inquiry the following information were obtain, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली। The company made a provision of 1200 for bad debt. Company ने प्रोविजन किया था किस कितने का, 1200 का। Overhead charges to production in cost book में इतना और वैसे एक्चुअली फाइनेंशियल बुक में इतना था, तो डिफरेंस देखा जाए तो कॉस्ट बुक में ज़्यादा लिखा तो ओवर चार्ज हो रहा है यहाँ पे। Director were paid fees amounted rupees 1500। Installation of a new plant involve involved and expenditure of 24,000 but it had not gone in production as yet. Depreciation जो लगाई गई इस पर 5% लगाई गई है प्लांट पे, ठीक है, वो लगा देंगे, 1200 के आसपास बैठेगी। अब इसका क्या करना है वो क्वेश्चन करते करते समझाएंगे। The company received interest on bank deposit 56 रुपये का और इनकम टैक्स पेड किया। ये रिकॉन्सलेशन बनाना है, देखते हैं बना के, लाइन खींच के मिलते हैं। तब तक आप क्या करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दें अपने दोस्तों में, और जो ज़्यादा शेयर करेगा वो कमेंट करके बताए कि हमने कितने बच्चों को शेयर किया है, ठीक है। अपने स्टूडेंट को जोड़ें अपने साथ वाले दोस्तों को। और हमारा भी टारगेट यही है 25,000 सब्सक्राइबर तक पहुंचने का, बच्चों तक पहुंचने का, जो कि फ्री में ये एजुकेशन ले सकें, ठीक है। और कोई अगर एबल है तो पे करना चाहे तो डिटेल यहाँ पे दे रखी है वीडियो डिस्क्रिप्शन में, तो पेमेंट भी कर सकते हैं जो एबल है, ठीक है। चैनल को सपोर्ट करो, हम आपका सपोर्ट करेंगे, ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो चलो लाइन खींच के मिलते हैं। लाइन हमने खींच ली है, ऊपर लिखा reconciliation statement, particular amount amount और 14 क्वेश्चन लिखा। यहाँ लिखते हैं profit as per cost book तो कॉस्ट बुक के अकॉर्डिंग अगर प्रॉफिट चेक करो तो कितना है, साठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस। तो साठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस का प्रॉफिट लिख दिया और यहाँ पे ऐड लिख देंगे और यहाँ पे लेस। ठीक है, अगर पहले आइटम की बात करें तो कंपनी मेड अ प्रोविज़न बारह सौ फॉर बैड डेप्ट। बैड डेप्ट एक फाइनेंशियल आइटम है, इसका प्रोविज़न भी फाइनेंशियल अकाउंट में ही किया गया होगा और एक खर्चा है ये हमारा, तो एक ऐसा खर्चा जो फाइनेंशियल में लिखा है लेकिन Cost Accounting में नहीं लिखा, तो उसे हम माइनस करते हैं। फॉर्मेट पढ़ा हुआ तो आपने पता होगा। ठीक है, तो अब इस पॉइंट को क्या करेंगे, बैड डेप्ट वाले को हम लेस करेंगे। ठीक, तो यहाँ लिखेंगे first point provision for bad डेप्ट not included. जिसको फॉर्मेट याद है उसे पता होगा कि क्या जाना है इन Cost Accounting. अगर नहीं याद है तो सोचो, ये एक ऐसा खर्चा है जो फाइनेंशियल में लिखा गया, Cost Accounting में नहीं लिखा गया। और कॉस्ट में अगर खर्चा लिखते तो प्रॉफिट नॉर्मल आता, लेकिन नहीं लिखा तो प्रॉफिट बढ़ गया होगा, प्रॉफिट बढ़ गया तो वो आइटम नीचे आता है। तो एक थीम थी जिसको मैंने फर्स्ट वीडियो के मतलब फर्स्ट वीडियो जो इंट्रोडक्शन वीडियो उसमें फॉर्मेट पढ़ते हुए समझाया था। इस मेथड से करोगे जल्दी हो जाएगा। ठीक है, तो बारह सौ हमने यहाँ लिख दी है। नेक्स्ट आइटम आता है हमारा ओवरहेड चार्जेस, जो कि यहाँ पे कॉस्ट में पंद्रह हज़ार है और फाइनेंशियल में कम है, तो मतलब ओवर चार्जेस हो गया। तो हम यहाँ लिखें overhead, overhead over charge in cost account पंद्रह हज़ार माइनस कितना था, तेरह हज़ार आठ सौ चौंसठ। तो माइनस करते हैं, कितनी अमाउंट आएगी, पंद्रह हज़ार माइनस तेरह हज़ार आठ सौ चौंसठ, ग्यारह सौ चौवन। मैंने गलत घटा दिया, आठ सौ चौंसठ है, ग्यारह सौ छत्तीस आएगा। देखो बेटा ध्यान से घटाना, फिर आपको सर आपने गलत घटा दिया कमेंट में कहो, ठीक है, इसलिए मैंने तो रियलाइज़ कर लिया, आप ये गलती मत करना। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। तो क्या है यहाँ पे, director were paid fees amounted to rupees पंद्रह सौ रुपये। डायरेक्टर पे कर रहे हैं, डायरेक्टर फाइनेंशियल Accounts में ही इनकी यूज़ होता है, Cost Accounting में इनका यूज़ नहीं होता। तो डायरेक्टर वगैरह अगर ये हैं तो इनका खर्चा हमने किया है और ये खर्चा करने से क्या हुआ, यहाँ तो रिकॉर्डिंग हो चुकी है फाइनेंशियल में, उसका प्रॉफिट का एडजस्टमेंट हो चुका है, लेकिन ये खर्चा हमने फाइनेंस Cost Accounting में नहीं दिखाया, तो जिससे प्रॉफिट बढ़ गया होगा, प्रॉफिट बढ़ गया होगा तो नीचे दिखाएंगे, तो जिससे प्रॉफिट बराबर हो जाएगा। दूसरा point, director fees, director fees ठीक है, नॉट इंक्लूडेड इन कॉस्ट। कितने रुपए की थी फीस? पंद्रह सौ की, जो नॉट इंक्लूड, मतलब ये नहीं कि कोई इनकम अगर लिखना या भूल गए, मतलब कॉस्ट अकाउंट में नहीं लिखा इनकम का पार्ट तो ऐड कर दो, और खर्चे का पार्ट नहीं लिखा तो उसे लेस कर दो, इस तरह से चलता है। इंस्टॉलेशन ऑफ न्यू प्लांट, इसके बारे में रखा है, ठीक है। और इस पर डैप लगाया गया था तो चौबीस हज़ार पे पाँच परसेंट डैप लगाया गया है, और डैप लगाने वाला जो आइटम होता है वो हमारा वहाँ आता है फाइनेंशियल में, तो ये खर्चा भी हमने फाइनेंशियल में लिखा, कॉस्ट में नहीं लिखा तो भी नीचे ही आएगा। तीसरा किस नाम से, depreciation on new plant not included in cost, चौबीस हज़ार का पाँच परसेंट बारह सौ, ठीक है, ये हो गया हमारे पास। अगला पॉइंट आता है हमारे पास company receive interest and bank deposit कितना, छप्पन, मतलब यानी कि फाइनेंशियल में ऐसी इनकम है जो लिखी गई लेकिन कॉस्ट अकाउंट में नहीं लिखी गई, कॉस्ट बुक में, तो इनकम वाली चीज़ है तो उसे हम यहाँ लिखेंगे, फर्स्ट यहाँ नंबर, सेकंड नंबर यहाँ, कैसे, interest received on bank deposit not included in cost. तो छप्पन रुपये का पॉइंट ये था हमारे पास। फिर आता है एक और इनकम टैक्स पेड वाला। इनकम टैक्स पेड किया लेकिन कॉस्ट अकाउंट नहीं लिखा तो नीचे लिखा जाएगा income tax paid not included. तो ध्यान रखना कोई प्रॉफिट वाला आइटम वगैरह नहीं लिखा कॉस्ट अकाउंट में तो ऊपर, और नुकसान वाला आइटम कोई भी नहीं लिखा और कॉस्ट अकाउंट में तो नीचे आता है वो इन कॉस्ट अकाउंट। और ये अमाउंट है इसकी अठारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो इसे टोटल कर लेंगे, इसे टोटल कर लेंगे और फिर मिलेंगे आपसे। तो आप इसे नोट करो, मैं टोटल करके मिलता हूँ आपसे। वीडियो को कर दो पॉज, लिखना कर दो शुरू, ठीक है। और लाइक शेयर तो कर ही दिया होगा। तो यहाँ पे मैंने अठारह सौ लिखा था, अठारह हज़ार का था, मैंने एक ज़ीरो बढ़ा दिया। तो इसको टोटल करके यहाँ आ गया, इसको टोटल करके यहाँ आ गया। अब इसे जोड़ के इतना अमाउंट आता है और इसमें से अगर माइनस करेंगे तो कितना आएगा वो देखते हैं ज़रा। तो इकसठ चार सौ बीस माइनस इक्कीस नौ सौ, तो ये आ रहा है थ्री नाइन five two zero, ठीक है। ये आ जाएगा profit as per financial account या फिर बुक्स, कुछ भी लिख दो, ठीक है। ये आ गया हमारे पास। तो एक ज़ीरो कम रह गई थी वो मैंने कर दिया। आपने क्वेश्चन कर लिया होगा, डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखा हुआ आपके बारे में पढ़ लेना आपके लिए। अगर आप चाहें चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं तो सहयोग कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक जोड़िए इस चीज़ को जो फ्री वाला है। हमारा मोटिव कि भाई सभी तक ये वीडियो जाए और उन्हें फ्री में नॉलेज मिल पाए, ठीक है। और अगर कोई चाहता है मैं पे करके पढ़ना चाहता हूँ तो भाई नीचे डिस्क्रिप्शन में जानकारी है, पे करें और फिर कर सकते हैं। इससे सहारा उन लोगों को मिलेगा जो नहीं कर पाते पे, ठीक है। तो आप किस कैटेगरी में आते हैं लिखें कि आप पे कर सकते हैं नहीं कर सकते, और प्लस कितने लोगों को आपने शेयर किया, ठीक। जो पे नहीं कर सकते मैं उनसे ये कहूँगा कि भाई शेयर जितना कर सकते करो और मिलो फिर कमेंट में, ठीक है। मिलते हैं, बाय बाय।